जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, हिंदू धर्म में गंगा नदी और गंगा जल, इनका बहुत महत्व होता है। हर किसी भी पुण्य तिथि पर गंगा स्नान किया जाता है, पूर्णिमा हो उस पर गंगा स्नान किया जाता है, एकादशी है उस पर गंगा स्नान किया जाता है और तीज त्योहार समेत हर खास मौके पर गंगा स्नान करने का एक महत्वपूर्ण चलन है। यहाँ तक कि जो भी पूजा पाठ होते हैं उसमें भी गंगा जल का उपयोग किया जाता है। इसीलिए गंगा जल जो है वो बहुत चमत्कारिक होता है। अगर आप मानते हैं तो गंगा जल बहुत चमत्कारी होता है। और इससे जुड़े हुए कुछ उपाय तो ऐसे होते हैं जो आपके जीवन के पूरे के पूरे जीवन को आपके बदल के रख सकते हैं। तो इस गंगा सप्तमी के दिन आप अपने जीवन की हर मुश्किल को दूर कर सकते हैं गंगा जल से जुड़े हुए कुछ जरूरी उपाय करके। तो आज की इस वीडियो में हम इसी गंगा सप्तमी के बारे में जानेंगे जो कि 8 मई के दिन है। इस दिन बहुत ही शुभ योग बन रहे हैं और ग्रहों की स्थितियां भी कुछ ऐसी हैं कि जिससे इस दिन का प्रभाव बहुत अधिक हो जाएगा। और अगर आप कुछ उपाय कर लेते हैं तो वाकई में आपके लिए लाजवाब रहेगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को गंगा सप्तमी मनाई जाती है। गंगा सप्तमी के दिन मां गंगा के धरती पर अवतरण से जोड़कर देखा जाता है। हिंदू धर्म के अगर माने तो इस दिन देवी गंगा का पृथ्वी पर पुनर्जन्म हुआ था। इसीलिए गंगा सप्तमी का त्योहार बहुत ही मुख्य होता है और इस वर्ष तो बेहद खास होने वाला है। क्यों होने वाला है? क्योंकि इस बार जो 8 मई को गंगा सप्तमी का दिन है, इस दिन रवि पुष्य योग का निर्माण हो रहा है। इस दिन पुष्य योग रहेगा, पुष्य नक्षत्र रहेगा और जब भी पुष्य नक्षत्र होता है तो चंद्रमा कन्या राशि, अपनी राशि कर्क राशि में होते हैं। और क्योंकि ये रविवार का दिन है तो इस दिन रवि पुष्य योग बन जाएगा। जो पुष्य योग होता है ना, वो दो दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है। एक तो गुरुवार के दिन बने और एक रविवार के दिन बने। तो गंगा सप्तमी का दिन रविवार के दिन होगा, रवि पुष्य योग में होगा, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। गंगा सप्तमी के दिन दान पुण्य का विशेष महत्व होता है। इस दिन गंगा में डुबकी लगाना बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है और दान पुण्य करने से मोक्ष की प्राप्ति भी होती है। भगीरथी के अथक प्रयास से ही गंगा भगवान शिव की जटाओं से पृथ्वी पर अवतरित हुई थी। तो इस दिन आप कुछ गंगा सप्तमी से जुड़े हुए उपाय कर सकते हैं जो आपके जीवन में सकारात्मकता लेकर आएंगे। और कुछ उपाय तो ऐसे होते हैं जो बहुत ही चमत्कारी होते हैं, जो गंगाजल से किए जाते हैं और आपके जीवन की कई मुसीबतों को दूर कर सकते हैं।
तो आप सभी इस गंगा सप्तमी के दिन इन उपायों को करें और गंगा जल के चमत्कारी उपाय जरूर देखें। पहला जो उपाय है वो है आपके करियर, आपके व्यापार से जुड़ा हुआ, आपकी आर्थिक स्थिति से जुड़ा हुआ। अगर आप बड़ी कोशिश कर रहे हैं, बहुत आपने कोशिश कर ली है लेकिन आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, बिजनेस अच्छे तरीके से नहीं चल पा रहा है, कामकाज गति नहीं पकड़ रहा है, तो आपको क्या करना है? इन सभी कोशिशों के बाद आपको अपने घर में जो उत्तर पूर्व दिशा है उस दिशा में पीतल के बर्तन में, पीतल के पात्र में गंगा जल भरकर रख दें। आपको कुछ ही दिनों में अपने जीवन में फर्क नजर आ जाएगा। जो ये करियर और व्यापार से जुड़ी हुई परेशानियां हैं या बार बार आर्थिक नुकसान हो रहा है, यानी पैसे लग जाते हैं, काम नहीं बन पाता है, तो इसकी वजह जो है वो वास्तु दोष भी हो सकता है। और ऐसे में अगर आप गंगा जल को उत्तर पूर्व दिशा में पीतल के पात्र में रखे, भरकर रखेंगे तो ये जो वास्तु दोष है ये आपका समाप्त हो जाएगा और कुछ दिनों में ही आपको अपने कामकाज में तेजी भी देखने को मिल जाएगी, आपको लाभ मिलना शुरू हो जाएगा और जो बार बार बीमारियां किसी न किसी व्यक्ति को सता रही थी वो बीमारियां भी दूर हो जाएंगी। तो इस कार्य को आप जरूर करें। अगर ये सभी परेशानियां हैं आपके जीवन में तो जरूर करें इस, इस एक उपाय को। कुंडली के ग्रह अशुभ फल दे रहे हों, नौ ग्रह हैं और कोई सा भी ग्रह आपको अगर अशुभ फल दे रहा है, आपके जीवन में मुसीबतें आती जा रही हैं एक के बाद एक, तो आपको क्या करना है, इस गंगा सप्तमी से लेकर जो सोमवार का दिन सुबह को आएगा, सोमवार को भगवान शिव जी का गंगा जल से अभिषेक करना है, उनकी पूजा अर्चना करनी है और अपने जो कुंडली के दोष हैं उनको दूर करने के लिए भी आपको प्रार्थना करनी है। तो इस गंगा सप्तमी के दिन ही इस जल को लेकर आप शिव जी का जल से अभिषेक करें, गंगा जल से, ये बहुत ही उत्तम रहेगा। इसके अलावा ग्रह दोष दूर करने के लिए एक और उत्तम उपाय होता है जो गंगा जल से होता है। ये गंगा जल गंगा सप्तमी के दिन आप लें और उसके बाद हर शनिवार को गंगा जल मिश्रित जल लेकर, यानी थोड़ा सा गंगा जल डाल लें जल में, एक लोटा जल में, और पीपल के पेड़ की जड़ों में उसको अर्पित करें। इससे आपको हर तरह के जो दोष होते हैं उनसे राहत मिल जाएगी, चाहे चाहे फिर वो राहु का दोष हो, केतु का हो, शनि का दोष हो, या फिर जो बाकी ग्रह हैं, मंगल है, मंगल का दोष हो, इन सभी दोषों से मुक्ति मिल सकती है, क्योंकि पीपल के पेड़ में त्रिदेवों का वास होता है और एक पीपल के पेड़ में ही जल अर्पित करने से आप तीन देवों को प्रसन्न कर सकते हैं और हर एक दोष से मुक्ति पा सकते हैं। इतना उत्तम ये समय है। अब जो एक उपाय है वो है बच्ची को बुरी नजर लगने पर आप इस उपाय को कर सकते हैं।
बच्चा बार बार रोता है, बेचैन होता है, सेहत संबंधी परेशानियां बार बार आ जाती हैं, तब आप इस गंगाजल का प्रयोग कर सकते हैं। इससे आप बच्चे के ऊपर थोड़ा सा गंगाजल छिड़कें, इससे उसे लाभ होगा। और अगर कुछ सेहत संबंधी परेशानियां भी है तो तो भी आप गंगाजल भी छिड़कें और डॉक्टर से भी संपर्क करें, इन दोनों कार्यों को ही करें। और गंगा सप्तमी के दिन तो खास तौर से आपको ये गंगाजल का एक उपाय जरूर करना चाहिए, ताकि जो गंगाजल का जो शुभ प्रभाव है वो आपके जीवन में रहता रहे। अब घर में अगर तनाव रहता है, कलेश रहता है, बार बार किसी न किसी बात पर घर परिवार में वाद विवाद की स्थितियां चलती रहती हैं, तब आपको एक उपाय और करना है। इस एक जो दोष है इसको समाप्त करने के लिए, यानी कलेश की स्थिति को समाप्त करने के लिए। इसके लिए आप अपने घर में लगभग 21 दिन तक गंगा जल का छिड़काव करें। लगभग 21 दिन तक आपको गंगा जल का छिड़काव करना है और इस पूर्णिमा से लेकर ही करना है। इससे आपके घर में सकारात्मकता आएगी, जितनी भी नेगेटिविटी है वो दूर हो जाएगी। आपके जो परिवार के सदस्य हैं उनका तालमेल अच्छा बना रहेगा। जो बात बात पर कलह कलेश होता था या छोटी छोटी बातों पर जो क्रोध आता है, उस क्रोध में आपको कमी देखने को मिलेगी। लेकिन इस पूर्णिमा से लेकर अगले 21 दिनों तक ये गंगा जल का छिड़काव आपको अपने घर के हर एक कोने में करना होगा। तो ये गंगा सप्तमी से जुड़े कुछ ऐसे उपाय थे जो बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। तो आप अपनी जो आपकी प्रॉब्लम है उसके अनुसार इन उपाय को कर सकते हैं। साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके।